NEET में हर साल 20 से 22 और 25 लाख एस्पिरेंट एग्ज़ाम में बैठते हैं, बट सभी का सिलेक्शन नहीं हो पाता है, महज कुछ ही नंबर में सिलेक्शन होता है। NEET में ऐसा होता है कि अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो हर साल दो या तीन लाख एस्पिरेंट बढ़ जाते हैं और सीट बढ़ती है सिर्फ हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार तो मैंने ज़्यादा ही बोल दिया। तो ऐसा लगता है कि ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर है, क्योंकि अभी भी एमबीबीएस और मेडिकल प्रोफेशन का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है और शुरू से चलता आ रहा है। और अगर आप उस रैट की तरह चलते रहोगे ना, कछुए की तरह चलते रहोगे या भेड़ चाल की तरह चलते रहोगे तो आपका कभी सिलेक्शन होगा नहीं। तो थोड़ा रुक जाओ, है ना। जितना दौड़ रहे हो कि वहाँ जाइए, कोटा जाइए, दिल्ली जाइए, यहाँ जाइए, वहाँ जाइए, थोड़ा रुको और अपने आप से बात करो, सोचो कि मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। क्योंकि सिलेक्शन होना या ना होना कोई इंस्टीट्यूट डिटरमाइन नहीं करता है, सिलेक्शन होना सिर्फ आप डिटरमाइन करते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा। तो आपके मन में ये सवाल आएगा कि हम तो चाहते ही हैं मेरा सिलेक्शन हो, बट तो होता थोड़े ना है। होता इसलिए नहीं है क्योंकि आप पिछले साल जो गलती गलती करते हो वही सेम रिपीट कर देते हो, तो कैसे सिलेक्शन होगा? क्या आपने जो पिछले साल तैयारी किया था उस इस साल आपने कुछ डिफरेंट तैयारी किया, डिफरेंट अंदाज में तैयारी किया, कुछ अलग किया? आंसर आपका कमेंट सेक्शन में प्लीज मुझे बताइएगा। और मुझे पता है कि आपका आंसर है नो, नहीं किया। वैसे ही करते रहे, वैसे ही थ्योरी पढ़ा, वैसे ही एमसीक्यू किया, वैसे ही अपने दोस्तों से बातें करते रहे, हर दिन को एंजॉय करते रह गए, लास्ट में बहुत मेहनत किया, है ना, शुरुआती दौर में सब चीज़ छोड़ दिया। ऐसे नहीं NEET क्रैक होता है। अगर आप बहुत ही जेन्युइन चाहते हो कि मेरा NEET इस साल क्रैक होके ही रहे, तो पहली चीज़ ये है कि आज इस वीडियो को देखने के बाद अकेले में एक पीस ऑफ पेपर लीजिए और उस पेपर पे लिखिए कि मैंने क्या-क्या गलतियां की है, क्योंकि आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तो आप ये लिखिए कि हमने कौन सी गलतियां की है, क्या हमने गलत इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया है, क्या हमने इंस्टीट्यूट ही नहीं ज्वाइन किया है, क्या हमने सेल्फ स्टडी पे ध्यान नहीं दिया है, क्या हमने हर एक इक्वल टाइम डिवोट नहीं किया है इक्वल सब्जेक्ट को, क्या हमने मॉक टेस्ट नहीं किया है, क्या हमारा कोर्स डिले खत्म हुआ, ये सारा चीज लिखिए। क्या हमारा मानसिक संतुलन सही नहीं था, क्या हमारा पारिवारिक असंतुलन था, पीयर प्रेशर था, कोई था नहीं, मन नहीं लगता था, डिप्रेशन, जो भी चीज है सब लिख दीजिए।
और लिखने के बाद आपको काम करना है इसके ऊपर, इसको चिपकाइए दीवार के ऊपर, उस पर काम करना है कि ये गलती अब नहीं करेंगे। अगर ये गलती फिर से दोहराएंगे तो आप वैसे ही कैटेगरी में लाई करेंगे जिस समय आप इस वक्त हैं। आपका 2024 में भी सिलेक्शन नहीं होगा। और मैं नहीं चाहता हूं कि कोई मुझे देख रहा है और उसका सिलेक्शन ना हो, मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूं। मैं सेलेक्ट हुआ हूं, बहुतों को सेलेक्ट कराया है और मैं चाहता हूं कि आपका सिलेक्शन हो। और आपके सिलेक्शन का पूरा जिम्मा सिर्फ आप ही है। मैं बस एक रास्ता दिखा सकता हूं, एक मार्ग दिखा सकता हूं, चलना या ना चलना ये आप पे छोड़ता हूं। जो उस मार्ग पे चलेगा उसको मेडिकल कॉलेज का रास्ता मिल जाएगा, जो मार्ग पे नहीं चलेगा वो तो वहीं पे रहेगा। तो इसलिए इस गलतियों को लिख के और आप इसके ऊपर अमल करिए, इसके ऊपर काम करिए। और चीज, एक चीज, दो चीज मैं टिप्स शेयर करूंगा जिसको यूज करके, जिसको एक्शन प्लान में शामिल करके आप 2024 में बहुत अच्छा कर सकते हैं। पहला चीज, टारगेट बना लीजिए कि मुझे कोर्स को 3 महीने पहले खत्म करना है, पूरा इलेवेंथ ट्वेल्थ। दूसरा टारगेट ये बनाइए कि ऐसा नहीं है कि इस साल आपने पिछले साल थ्योरी किया तो इस साल प्रैक्टिस करेंगे, ऐसा नहीं मत कीजिए। पूरा अच्छे तरीके से कंसेप्ट वाइज पढ़ाई करिए और उससे रिलेटेड जैसे कंसेप्ट पढ़ते हैं फिर उसके बाद एमसीक्यू करते हैं, वैसे ही करिए, बट 3 महीने पहले खत्म होना चाहिए। कंसेप्ट पे काम करना चाहिए, रटाफिकेशन पे काम नहीं करना है। रटने से कुछ नहीं होगा, रटा हुआ ज्ञान चंद घंटों का मेहमान होता है। कंसेप्ट पे काम करिए और एक मेंटोर की तलाश करिए कि कोई ना कोई एक आपका कोई ना कोई मेंटोर होना चाहिए जो NEET को क्रैक कर चुका है और आपको हर दिन वो गाइड करे, हर दिन आपको पुश करते रहे कि बेटा ये आज ही करना है, फिजिक्स में ही करना है, केमिस्ट्री में ही करना है, ताकि आपको पुश मिलता रहे। और ऐसे पुश के लिए मेरा मेंटोरशिप आपके लिए खुला है। आप मेरे मेंटोरशिप से जुड़ सकते हैं। आप कोड में Dr S K Singh लगा के अनअकैडमी का प्लस Subscription ले सकते हैं। जैसे ही अनअकैडमी का आपने प्लस Subscription लोगे तो वहां पे इंडिया के बेस्ट टीचर आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ाएंगे और कोड में Dr S K Singh लगाने से आपको 20% का डिस्काउंट भी मिलेगा और आप मेरे मेंटोरशिप में आके पढ़ाई करेंगे तो मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं कि आपका सिलेक्शन अगले साल होके रहेगा, क्योंकि सिलेक्शन लेना बहुत बड़ी बात नहीं है। मैंने बहुत करीब से चीजों को देखा है। सिलेक्शन आप जैसे ही बच्चे लेते हैं, बट कमी रह जाती है एक प्रॉपर गाइडेंस की, प्रॉपर मेंटोरशिप की, ताकि आपको अच्छे तरीके से गाइड करके बता सके कि कैसे कैसे कब कब क्या क्या करना है। तो आप मेरे मेंटोरशिप से जुड़ सकते हैं। मेरा एक नंबर है, मैं अपने पर्सनल नंबर शेयर कर रहा हूं, nine five six zero seven eight four two one eight पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अनअकैडमी का प्लस लेने के पहले इस पे ज़रूर एक बार बात करिएगा। मेरे काउंसलर हैं, मेरे एक्सपर्टीज़ हैं, वो इस पे बात करेंगे, मैं भी बात कर सकता हूँ और आपको एक प्रॉपर बढ़िया कोर्स दिलाएंगे, कम दाम में, कम फीस में, कम फीस में ज़्यादा आउटपुट दिलाएंगे। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो एक लाइक तो बनता ही है। Thank you so much.